हेलो फ्रेंड्स मेरे चेहल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है तो फ्रेंड्स आज मनाने जारी हूं बहुत ज्यादा टेस्टी प्रोटिन फाइबर से भर फू मिल्क ओट्स अगरा बेट लॉस करना चाहते हैं तो आप ये रेस्पी जरूर डाई किजिएगा बहुत ज्या आप इसको बना के खा सकते हैं बहुत ही मज़िदार रेस्पी है तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट कर लेते हैं तो उसके लिए मैं आप ये 300 ml दूद लिया है आप इसमें कच्छा अवला कैसा भी दूद ले सकते हैं अब हम क्या करेंगे दूद में अच्छे से बॉयल आन काफी फूलते हैं तो मैंने आप ये 300 g दूद के साफ़ से आपर ये 25 g के करी ओट इसमें यूज किये हैं अब सब्सक्राइब मिक्स कर देते हैं अच्छे से बढ़ियासे इनको पकने देते हैं जब तक ये तोड़ी से ओड्स जो है थोड़ी से सब्टना हो जाए तो इस त यहां पर इसको पकते हुए लवग एक मिनट हो चुका है और यह हलके से सॉप्ट भी होगे हैं थोड़ा सा थिकनेस भी आगी इसमें इनको पकने में तीन से चार मिट करी टाइम लगता है बहुत ही जल्दी से पक के त्यार हो जाते हैं तो अम मैंने आपर इसमें कुछ ट्रा ड्राइबूर्स आपके पास जो भी अवेलवल है वह आप ले सकते हैं और कोई भी ड्राइबूर्स आप इसमें से हटावी सकते हैं यह पूरा आपकी चॉइस है कि आप इसको कितना हैल्दी बनाना चाहते हैं क्योंकि बेट लॉस के लिए हम बना रहे हैं तो हमारे सरीर को काजू, थोड़-थोड़़ए से बचा रही हूँ, क्योंकि बाद में गांशिन करनी है और चिरोंजी हैं, उनको फूरा ही डाल देंगे एक साथ, थोड़़ए से अंपर यह यह भी डाल देती हूँ, थोड़ए-थोड़ए से ड्राइबुर्स में बचा लिया है, थोड़ए उसमें थोड़ा सा गाड़ा बढ़ना आजाए तो सी तरह से हमें एक ही दूनट में चेक करती रहना है मैं इसमें चीनि का यूज नहीं करने हूँ मैं इसमें बाद में सहयत का यूज करूँंगी बट हम बेठ लॉसके लिए चीनि के लिए लिए ज्यादा अच्छी नहीं नहीं करेंगे यहां पर आँट को पकते हुए लगवट तीन से चारवट हो चुके हैं अब आप देख सकते हैं कि यह काफी ठिक हो गए हैं एकदम बड़ा कंसिस्टेंस्यम हो चुके हैं और जो ओड्स हें वो भी काफी अच्छे से 1 तोट हो गए है मैंने निनको चैक कर लिया है काफी अच्छे से एकदम से तूट रहे हैं काफी बढ़िया से से कंसेसें सकते हैं इसकी स्दम हो चुकी है बहुत ही बढ़िया से घारा बना चुका है क्योंकि अब यह ठंडा होने के बाद और भी ज़्याद थिक होगा तो हम इसको ज़्यादा नहीं पकाएंगे यह सिर्फ पांच मट में हमारे इस तरह से मिल्कोट्स बनकी तयार हो गया है देखिए बहुत ही बढ़िया लगने है अब हम गैस को ओफ कर देते हैं इसको पहले हम हलका सा ठंडा होने देते हैं उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे तो यह देखिए यहाँ पर जो मिल्कोट्स रखा हुआ है वो काफी अच्छे से ठंडा हो गया है अब आप देख सकते हैं कि ठंडा होने के बाद यह काफी थिक भी हो गया है यानि कि परफेक्ट कंसिशेंजी है यह अब हम इसको सर्व कर लेते हैं तो अब हम लेंगे इस तरह का एक बावल और इसमें हम इसको सर्व करेंगे यह देखिए कितना सुन्दर लग रहा है देखने में बहुती परफेक्ट कंसिशेंजी का बनके तयार हुआ है तो आप इस ओल्ट को कभी बना के खा सकते हैं बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता दो चम्मच सहेद आपको जितना मीटा पसंद है उतर आप डाल सकते हैं पर दो चम्मच इसमें आराम से डल जाएगा तो इस तरह से हम इसको दो चम्मच में सहेद डाल देते हैं सेद हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है तो आप अगर बेट लॉस करना चाहते हैं तो सेद का यूज किया करें थोड़ा सा इस तरह से सेद को हम इसमें मिला देते हैं अब हम उसमें डाल देंगे जो हमने डाइपोट्स पचा के रखे हैं डाइपोट्स डालने से देखने में सुन्दा लगता है तो जिससे कि देखने वाले और खाने वाले दोनों के मूह में ही पानी आ जाएगा तो ये देखे हमारे बहुती बढ़िया टेस्टी हेल्दी मिल्कोट्स बनके तयार हैं देखा आपने इसको बनाना कितना ही आसान है बहुती जटपट से बनके तयार हो गए हैं सिर्फ 5-6 मिनट का टाइम लगा है इनको बनाने में अगर आपको में रेसिपी अच्छी लगिए दुर रेसिपी को लाइक विजयल को सब्काम करें एंजियर करें फिर मिलेगे रेसिपी के साथ तब तर के लिए बाइबाइबाइब